हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो बेटा class 12th, आज हम क्या करेंगे, आज हम exercise 1.2 करते हैं class 12th की। अगर आपने इससे पहले बेसिक कंसेप्ट नहीं देखा तो मैंने बेसिक कंसेप्ट की वीडियो बना रखी है one, one to one and onto के ऊपर, पूरी exercise one to one and onto के ऊपर है, वो जरूर देख लेना। मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो वाली वीडियो जरूर देख लेना। उसी के बाद एक क्वेश्चन कर पाओगे बेटा, है ना। तो हम इसके कुछ क्वेश्चन करते हैं। इससे पहले अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी भी जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो हम चलते हैं क्वेश्चन, अ, exercise 1.2 पे। 1.2 का पहले हम एग्जाम्पल 8 करते हैं। Show that function is given by fx equal to 2x is 1 to 1 and on to, sorry 1 to 1 but not on to. हमने प्रूव करना है 1 टू 1 है और ऑन टू नहीं है। बेटा मैं फिर भी बोल रहा हूं, अगर आपने बेसिक नहीं देखा तो इसका पहले बेसिक जरूर देख लीजिए, तभी ये समझ में आएगा, ठीक है। तो हम करते हैं, क्योंकि मैं ये बता चुका हूं वन टू वन और ऑन टू कैसे कैसे होते हैं। तो पहला मेरे को पहला ये हम एग्जाम्पल 8 कर रहे हैं, यहां लिख रहा हूं मैं एग्जाम्पल 8। हमें ये करना है वन टू वन चेक करना है, है ना। मैंने बताया था वन टू वन को हम ऐसे भी लिख देते हैं, वन टू वन या वन वन लिख देते हैं, ठीक है। वन टू वन के लिए हम कहां से शुरू करते थे याद होगा अगर आपको, तो मैं यहां से शुरू करता था let f x one equal to f x two, यहीं से करते थे हम। एफ एक्स वन और एफ एक्स टू हमने मान लिया इक्वल आ गए, ठीक है, दो फंक्शन के। तो अब एफ एक्स वन, जैसे हमारे पास एफ एक्स फंक्शन क्या है, हमारे पास फंक्शन है टू एक्स, टू एक्स है ना, तो अगर एफ यहाँ एक्स वन रखेंगे तो यहाँ पर भी एक्स वन हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स वन, यानी एक्स वन की वैल्यू रख दी वहां। अब फंक्शन हमारे पास f x equal to two x है ना बेटा, अगर वहां एक्स टू रखेंगे या एक्स टू आएगा तो यहाँ पर भी क्या आएगा, एक्स टू आएगा, वैल्यू आएगी। तो मैंने यहाँ लिख दिया equal to two x two, यानी टू से टू हमारे पास कैंसिल, यानी x one equal to x two आया। अगर f x one equal to f x two आ रहा हो, ये हम सपोज करते हैं एफ एक्स वन और एफ एक्स टू हम लेट करते हैं, और अगर एक्स वन और एक्स टू इक्वल आ जाता है तो हम लिखते हैं इट इज वन। पहले हम एक, इससे पहले एक लाइन लिख ले करो, each element has unique image, unique image, हर एक की इमेज क्या है, यूनिक है, therefore it is one to one, इसलिए ये वन टू वन है। वन टू वन का बेटा कंसेप्ट अगर नहीं देखा तो देख लेना पिछली वीडियो में, ये ऐसा होता था, है ना, मैंने बता रखा क्यों होता था, एफ एक्स वन और एफ एक्स टू से हम क्यों लेते हैं, उसमें रीजन भी बता रखा कि यहीं से हम क्यों लेते हैं, ठीक है।
तो अगर एफ एक्स वन दोनों का अगर मानो इमेज सेम है तो नंबर भी आपस में क्या है, सेम है, तो हर एक केस का मतलब यूनिक इमेज बन रही, तो ये हमारे पास वन टू वन हो गया। ऑन टू फंक्शन के लिए हम क्या करते थे, ऑन टू का अगर आइए देखो वन टू वन अगर आपको याद हो, वन टू वन का मतलब होता है एक एलिमेंट का एक के साथ image, A B C one two three, ये बता रखा मैंने पीछे। और ऑन टू के लिए मैंने आपको बता रखा जैसे ए बी सी और one two one two three four, इसका इससे, इसका इससे, इसका इससे, यहाँ पर कोई खाली एलिमेंट नहीं बचना चाहिए ऑन टू के लिए, है ना। खाली बच गया कोई एलिमेंट, अगर कोडोमेन वाले सेट में कोई खाली एलिमेंट बच रहा है जिसकी प्री इमेज नहीं है, पहले की इमेज नहीं है, उसको बोलते हैं इनटू फंक्शन। तो ऑन टू वो होता है, यहाँ पर सब जो एलिमेंट है सेकंड सेट में उनकी प्री इमेज होनी चाहिए, पहली वाली क्या होनी चाहिए, इमेज होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने ऑन टू के लिए बोला था, ऑन टू में बच्चों को बड़ी कंफ्यूजन होती है, एक्चुअली में बच्चों को ये समझ में नहीं आता कि मैं paper में इसको लिखूं कैसे, समझ में तो आता paper में कैसे लिखूं, तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, है ना। ऑन टू फंक्शन के लिए मैंने आपको बोला था लेट एफ एक्स की जगह पहले वाई सपोज कर लो, जहां फंक्शन है वहां लिख लो वाई, तो यहां लिखा y इक्वल टू आया टू एक्स, वाई की वैल्यू क्या आ गई, टू एक्स आ गई। अब x की वैल्यू निकालो, हमेशा x की वैल्यू निकाल दो in the term of y, यानी x की वैल्यू y की टर्म में। तो अगर मैं x का आंसर निकाल रहा हूं तो क्या आएगा, y अपॉन टू आया। ये बात आ गई समझ में। जब आप यहां पर पहुंच जाओगे तो आप चेक करोगे कि हमें दे क्या रखा फंक्शन, हमें फंक्शन दे रखा है नेचुरल टू नेचुरल। इसका मतलब कि पहले वाले सेट में भी वन टू थ्री फोर फाइव नेचुरल है, इसमें भी वन टू थ्री फोर फाइव, इसमें भी नेचुरल, इसमें भी नेचुरल नंबर है, natural to natural to natural. आ रहा बेटा समझ में? तो अब क्या होता है बेटा कि यहां पर हम कोई भी एक नेचुरल नंबर रखें, यहां पर हम नेचुरल पुट करें y की जगह, और x में भी उसका नेचुरल मिलना चाहिए, यानी जो यहां पर नेचुरल नंबर होगा इसकी यहां पर भी इमेज हमारे पास नेचुरल नंबर होना चाहिए, तभी हर एक एलिमेंट की क्या होगी, इमेज होगी। तो अगर मैं यहां पर वन रखता हूं, देखो यहां पर करके दिखाता हूं, अगर मैं वन रखता हूं तो वन बाई टू, इसकी कोई x हमें नेचुरल नहीं मिल पा रहा है। टू अगर मैं रखता हूं तो टू बाई टू, तो, तो हमें नेचुरल मिल जा रहा है, वन मिल जा रहा है ना। लेकिन अगर वन रखूंगा तो इसकी कोई प्री इमेज एग्जिस्ट नहीं कर रही है, कर रही है, नहीं कर रही है। यहां तक क्लियर भाई? अगर मैं यहाँ कोई नेचुरल नंबर रखता हूं तो वन, तो ये भी नेचुरल आना चाहिए, यहाँ नेचुरल रखेंगे ये भी नेचुरल आना चाहिए, जो ये है इसको यहाँ रखेंगे और ये ये आना चाहिए, तो नेचुरल टू नेचुरल है। लेकिन वन रख रहे हैं तो one upon two, one upon two natural number नहीं होते हैं, नेचुरल नंबर वन टू थ्री फोर होते हैं, ठीक है। तो हम इसको लिखेंगे कैसे, हम लिखेंगे, यहाँ नहीं दिख रहा बेटा, यहाँ लिख देता हूँ मैं आप लोगों के लिए, अगर नीचे नहीं दिख रहा होगा तो हम इसको ऐसा लिखेंगे for all y, for all y यानी ये जो वाई है हमारे पास, ठीक है, बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर, यानी ये वाला सेट होता है हमारे पास, याद होगा मैंने बताया था डोमेन, और ये वाला क्या होता है हमारे पास, कोडोमेन, याद है ये तो।
तो फॉर ऑल वाई, यहां पर जितने भी वाई हैं 1 2 3 4, जितने भी ये वैल्यू वाई की है, है ना, बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर, इसके अंदर क्या है हमारे पास, नेचुरल नंबर है, ठीक है। और लिख दोगे यहां पर कि ये कहां से लिया मैंने, कोडोमेन से लिया। वाई कौन से लिया, codomain. There does not exist, भाई ये वाला साइन होता है देयर एग्जिस्ट, क्या होता है ये, देयर एग्जिस्ट, और ये अगर मैं काट दूं तो there does not exist x belongs to natural number in domain. अब इसका मतलब मैंने लिखा क्या, मैंने ये लिखा 1 2 3, ध्यान से समझना, मैंने लिखा कि जो भी इसके अंदर y है तो ये तो x होगा जो हम वैल्यू रखते हैं, और ये y आता है, यही आता है हमारे पास। भाई ये होता है ना हमारे पास f x equal to x square, तो यहाँ पर x की यहाँ पर x की वैल्यू रखते हैं और यहाँ y आता है, है ना। तो मैंने इसके लिखा कि जितने भी यहाँ पर y हैं, जितने भी y है, फॉर ऑल y, और कहां पर है, बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर, किससे बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर, और कहां पे है, कोडोमेन में। There does not exist x, उन सब के लिए x एग्जिस्ट नहीं कर रहा। जैसे 1 है तो 1 के लिए कोई प्री इमेज नहीं बन पा रही, कि अगर मैं यहाँ 1 रख रहा हूं y की जगह तो यहाँ पर कोई हमारे पास नेचुरल नंबर नहीं आ पा रहा है। तो there does not exist n x belongs to natural number, इसमें भी क्या है, natural number, codomain, so therefore it is not onto, ये हमारे पास ऑन टू नहीं है। ये बात आई समझ में? अगर आप और ज़्यादा इसके लिए मानो इसको और ज़्यादा वो करना चाहते हो, क्या और ज़्यादा अगर इसको एक्सप्लेन करना चाहते हो तो आप लिख सकते हो 1 के लिए कि 1 belongs to N, 1 natural number के लिए बिलोंग करता है इन कोडोमेन, कोडोमेन में बिलोंग कर रहा है, but there does not exist any x belongs to N in domain, domain में कोई एलिमेंट x बिलोंग नहीं कर रहा है जो इसकी इमेज बना रहा हो, ठीक है। या अगर ये नहीं लिखना चाहते हो तो आप ये भी लिख सकते हो कि each element in codomain has no pre image in domain, in domain. आप ये भी लिख सकते हो कि कोडोमेन जो दूसरा वाला सेट है उसमें जितने भी एलिमेंट है उन हर एक की प्री इमेज नहीं है, so therefore it is not onto. One to one का दूसरा नाम इंजेक्टिव भी होता है, क्या होता है ये, इंजेक्टिव, और ऑन टू का दूसरा नाम सर्जेक्टिव भी होता है। और बाइजेक्टिव तब होता फंक्शन जब वन टू और ऑन टू दोनों हो तब हम बाइजेक्टिव बोलते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, नोट डाउन दिस क्वेश्चन. उसके बाद आता है बेटा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 का जो फर्स्ट पार्ट है, ये मैंने आपके दो तीन क्वेश्चन लिख दिए साथ में ताकि एक एक करके ना लिखना पड़े। क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट हमारे पास ये दे रखा है, एफ फंक्शन दे रखा है नेचुरल टू नेचुरल, यानी पहले वाले सेट में भी नेचुरल, दूसरे वाले सेट में भी नेचुरल, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये होता है इसका मतलब है ना, natural to natural. Given by given by f x equal to x square, ये दे रखा है। पहले सेट में नेचुरल नंबर दे रखे हैं, दूसरे सेट में भी नेचुरल नंबर दे रखे हैं, ठीक है बेटा। तो अब हमें वन टू वन चेक करना है, तो पहले मैं इसको वन टू वन चेक कर रहा हूं। वन टू वन कहां से शुरू करते हैं, let f x one equal to f x two, f x one और एफ एक्स टू इक्वल है, ठीक है। तो यहां पर वैल्यू रखूंगा तो आएगा एक्स वन का स्क्वायर और यहां पर आएगा एक्स टू का स्क्वायर, इसका मतलब स्क्वायर इक्वल है। तो अब हमने चेक करना है क्या नंबर भी इक्वल होंगे, स्क्वायर अगर इक्वल है तो नंबर, देखो भाई एक का स्क्वायर है नाइन, दूसरे का स्क्वायर भी नाइन, दो नंबर है, दोनों का स्क्वायर क्या है नाइन, तो नाइन किसका स्क्वायर होगा, थ्री का स्क्वायर, और यहां पर भी क्या होगा थ्री का स्क्वायर। तो अगर ये स्क्वायर इक्वल है तो नंबर भी क्या है इक्वल। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, जब बच्चे पूछते हैं तो मेरे को बड़ा अच्छा लगता है, मैंने पहले बोल रखा है क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ लॉजिक होता है। बच्चे बोलते हैं सर यहाँ पे आप बोल रहे हो नाइन, यहाँ पे नाइन, तो थ्री का स्क्वायर भी तो नाइन हो सकता है और माइनस थ्री का स्क्वायर भी नाइन हो सकता है। आप बिल्कुल सही पूछ रहे हो बेटा, लेकिन उसने बोला है नेचुरल टू नेचुरल, तो नेचुरल में मैं माइनस थ्री नहीं लूंगा, ये वाला पार्ट नहीं लूंगा, यहां पर भी क्या लेना पड़ेगा, थ्री ही लेना पड़ेगा। पता चल गया, नेचुरल नंबर वन टू थ्री फोर होते हैं, नेगेटिव नहीं आते। तो अगर दो नंबर का स्क्वायर इक्वल है नेचुरल में तो ऑब्वियसली वो नंबर भी आपस में इक्वल होंगे। बट थ्री का स्क्वायर नाइन और किसी का स्क्वायर नाइन तो नहीं होगा ना, है ना, नेचुरल नंबर में। तो मैंने लिखा स्क्वायर इक्वल है, therefore x one is equal to x two, ठीक है। अगर इनके स्क्वायर इक्वल है तो नंबर भी क्या आएंगे, इक्वल आएंगे। फिर वही each element, each element has unique image, unique image, हर एक इमेज क्या है unique, therefore it is one to one, ये वन टू वन आ गया। तो वन टू वन के लिए सिर्फ चेक करने के लिए हम वन टू वन में ये प्रोसेस करते हैं, f x one f x two से इक्वल चलते हैं, और अगर x one x two equal आ जाता है तो वन टू वन है, और नहीं आता तो मैनी टू वन है, यानी वन टू वन नहीं है फिर, ठीक है। अब ऑन टू के लिए मैंने क्या बताया था बेटा कि ऑन टू के लिए आप सिंपल क्या करो, लेट एफ एक्स को क्या मान लो, वाई मान लो। तो ये हमारे पास फंक्शन था, ये क्वेश्चन था, एफ एक्स की जगह मैंने रखा y equal to x square, यहां तक क्लियर। हर क्वेश्चन में क्या करो, x की वैल्यू निकाल दो in the term of y। तो मैंने यहां से x की वैल्यू निकाली तो आया हमारे पास रूट वाई। अब यहां थोड़ा आपको सोचना पड़ता है, सोचना क्या पड़ता है, आपने ये लिखना है कि फंक्शन दे क्या रखा है। जब आप ये बना दोगे तो ये सोचना है फंक्शन दे क्या रखा है, तो फंक्शन दे रखा है नेचुरल टू नेचुरल, यानी यहां मैं कोई नेचुरल नंबर पुट करूं और आंसर में भी नेचुरल आ जाए। यानी यहां पर जो हमारे पास कोडोमेन है, यहां पर नेचुरल पुट कर रहे हैं, डोमेन भी क्या बननी चाहिए, नेचुरल बननी चाहिए। मैपिंग से भी बताता हूं अभी इसको।
तो अगर मैं यहाँ पर वन पुट करता हूँ तो वन का तो वन आ जाएगा, लेकिन अगर टू पुट करता हूँ तो नहीं आएगा नेचुरल नंबर। यहाँ अगर y की जगह टू पुट करेंगे तो नेचुरल नहीं हुआ ना, y की जगह थ्री पुट करेंगे तो भी नहीं हुआ, y की जगह फोर करेंगे तो आ जाएगा नेचुरल। यानी सारे एलिमेंट के लिए नहीं आ पा रहा है, नहीं आ पा रहा है, समझ में आया? सारे एलिमेंट के लिए नहीं आ पा रहा है। अगर मैपिंग से करें, ऑप्शनल है आपका, करना चाहो तब करना, ये मैपिंग से, मैपिंग से करें तो ये नेचुरल टू नेचुरल है, ठीक है। यहाँ पर वन टू थ्री फोर ये है फाइव, यहाँ पर भी वन टू थ्री फोर नाइन ऐसे ही होगा ना, वन टू थ्री सारे नंबर होंगे, फोर नाइन टेन। तो वन का वन आ गया, टू का हमारे पास क्या आ गया, फोर आ गया, थ्री का हमारे पास नाइन आ गया। इसके बीच में जो नंबर है, जैसे टू है तो इसकी कोई प्री इमेज नहीं बनी, जैसे थ्री है तो इसकी कोई प्री इमेज नहीं बनी, है ना। तो ये दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, वैसे कोई जरूरी भी नहीं है। अब ये हमारा ऑप्शनल पार्ट आ गया ये वाला, ठीक है, लिखो या मत लिखो आपकी मर्जी है, ठीक है। अब हम लिखेंगे वही कि for all y belongs to, वो सारे y जो कहां से बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर से। कोडोमेन क्या है हमारे पास, natural number. For all y belongs to natural number in codomain, codomain में there does not exist, exist नहीं कर रहा है, x belongs to natural number in domain, यानी वो सारे y जो कोडोमेन में है, यहाँ पर जो सारे y हैं, है ना, जो नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं कोडोमेन में, उन्हें की हर एक की प्री इमेज नहीं बन रही, x उनके लिए एग्जिस्ट नहीं कर रहा, कहाँ पर, फर्स्ट वाले सेट में, डोमेन में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। कोडोमेन डोमेन रेंज अगर मैं कंफ्यूजन है तो इलेवेंथ की वीडियो देख लेना, वो बना रखी मैंने अभी, है ना। तो हम लिखेंगे each element, each element in codomain, codomain में हर एक एलिमेंट की has no pre image, pre image नहीं है इन डोमेन, डोमेन में प्री इमेज नहीं है, it is not onto, इसलिए ये ऑन टू फंक्शन नहीं है। तो ये वन टू वन तो है लेकिन ऑन टू नहीं है। समझ में आया बेटा? अब हम करते हैं इसका सेकंड पार्ट, इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट देखो जरा। थोड़ा सा शुरू शुरू में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, बाद में ये बहुत अच्छे लगने लग जाएंगे, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है तो मजेदार चटपटे। सेकंड वाले पार्ट की अगर मैं आप बात करूं तो एफ जेड टू जेड एक फंक्शन दे रखा है, जेड होता है इंटीजर, तो पहले सेट में इंटीजर है, इंटीजर क्या होते हैं, one two three four five positive number, minus one minus two minus three negative number और इंक्लूडेड जीरो। तो पहले सेट में ये है, दूसरे सेट में भी ये है, सारे पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो, है ना। जेड टू जेड और हमारे पास दे रखा है function by f x equal to x square, वही चेक करना है वन टू वन, ठीक है। वन टू वन में कहां से शुरू करेंगे, let f x one equal to f x two, ये हमारे पास इक्वल है, यहीं से शुरू करते हैं। F x one f x two से ही क्यों शुरू करते हैं, पिछले वाले वीडियो जरूर देखना, ठीक है बेटा, पिछली वीडियो की भी प्रमोशन कर रहा हूं मैं साथ साथ है।
ऐसे नहीं वैसे है ना, ठीक है। F x one equal to f x two, अब यहां पर मैं वैल्यू रख दूंगा, एक्स हमारा एफ एक्स एक्स स्क्वायर है, तो अगर एफ एक्स वन करेंगे, अगर यहाँ एक्स वन करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, एक्स वन का स्क्वायर, एक्स टू करेंगे तो यहाँ क्या आएगा, एक्स टू का स्क्वायर। अब दो नंबर का स्क्वायर इक्वल है तो क्या नंबर इक्वल आएंगे, देखते हैं जरा। हमारे पास एक नंबर का स्क्वायर है सोलह और दूसरे का भी सोलह, तो हमें पता है चार का स्क्वायर भी सोलह होता है और माइनस चार का स्क्वायर भी सोलह होता है, है ना। अब आधे जब बच्चे मेरे तरफ गुस्से की नज़र से देख रहे हैं, सर पहले तो आपने बोला माइनस चार नहीं आ सकता, कैसे बोल रहे हो आप, हैं क्या बकवास कर रहे हो। बेटा ऐसा है कि पहले में था नेचुरल टू नेचुरल और इसमें इंटीजर टू इंटीजर, यानी इंटीजर ले सकते हैं, तो इंटीजर प्लस का भी ले सकते हैं और माइनस का भी। पहले में इसलिए नेगेटिव नहीं लिया क्योंकि उसमें नेचुरल टू नेचुरल था, तो उसमें हम नेगेटिव नहीं ले सकते, ठीक है। तो अगर दो नंबर का स्क्वायर इक्वल आ रहा है तो नंबर तो इक्वल नहीं है ना, देखो ये चार है, ये क्या है माइनस चार, भाई सोलह इक्वल टू तो सोलह है, लेकिन माइनस चार इक्वल टू चार नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो मैं लिखूंगा but x one is not equal to x two, x one और एक्स टू आपस में इक्वल नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है, यहां तक है ना। आप रीजन देना चाहो तो दे सकते हो, सोलह इक्वल टू सोलह, मर्जी है आपकी, बट माइनस चार इज नॉट इक्वल टू चार, ठीक है। यहां तक आगे बात समझ में। अब हम लिखेंगे वही each element, each element has no unique image, हर एक की यूनिक इमेज नहीं है, therefore it is not one to one, ये ऑन वन टू वन नहीं है। ये चीज आ गई समझ में। अब ऑन टू चेक करने के लिए वही जो मैंने आपको बोला था कि क्या करते हैं हम, लेट एफ एक्स की जगह क्या मान लेते हैं हम, वाई। तो मैंने ये हमारे पास क्वेश्चन था, एफ एक्स की जगह लिया y equal to x square, ये बात आई समझ में। अब x की वैल्यू निकालेंगे in the term of y, तो अगर मैं यहां से x निकालूंगा तो आएगा रूट वाई, ये आ गया। यहां पे आते ही मैंने ये सोचना है f इंटीजर टू इंटीजर, इसका मतलब होता है यहां पर कोडोमेन में हम इंटीजर रखें और डोमेन में भी मेरे को इंटीजर मिल जाए। कोडोमेन में इंटीजर रखें और डोमेन में भी इंटीजर मिल जाए। देखो इंटीजर रूट में नहीं होते, इंटीजर वन टू थ्री फोर फाइव है ना, फोर ये, और इंटीजर रूट में नहीं होते, ये तो पता होगा आपको, minus one minus two minus three, और इंटीजर रूट में बिल्कुल भी नहीं होंगे। सबको क्लियर है? ठीक है। तो अगर मैं यहां पर बात करता हूं कि मैं वन रखूं तो वन का रूट तो वन हो जाएगा, इंटीजर मिल जाएगा, लेकिन टू का रूट नहीं मिलेगा, माइनस टू का रूट नहीं मिलेगा, इनका रूट नहीं मिल पाएगा, ठीक है, नहीं मिलेगा ना बेटा। यहाँ पर अगर मैं थ्री रखूं तो थ्री का हमारे पास इंटीजर तो नहीं आएगा ना, तो रूट थ्री आ गया, तो रूट थ्री तो इंटीजर नहीं होते, रियल नंबर होते हैं लेकिन इंटीजर नहीं होते, ठीक है। अब वही लिखना आपको कि for all y belongs to, किससे बिलोंग कर रहे हैं y, integer. For all y जो इंटीजर में बिलोंग कर रहे हैं इन किस में, दूसरे सेट में, और दूसरे सेट क्या आया, codomain. There does not exist x, x exist नहीं करता, belongs to integer in domain.
ठीक है जी, नॉट ऑन टू। अब आप चाहो चाहो मर्जी है, ऑप्शनल, इसको आप मैपिंग करके भी बता सकते हो। कैसे, one two three four minus one minus two zero, one two three minus one minus two zero, ऐसे। तो वन का तो क्या दे रखा है, f x equal to x square, one का स्क्वायर वन आया, ठीक है, माइनस वन का स्क्वायर भी वन आ गया, टू का स्क्वायर फोर आ गया आगे चल के, है ना, फोर लिख देते हैं यहाँ पर, टू का स्क्वायर फोर आया, माइनस टू का भी फोर आया। तो जो इसके नेगेटिव नंबर होंगे, जैसे यहाँ पर होगा माइनस वन माइनस टू, तो इसकी कोई प्री इमेज नहीं हो पाएगी, ठीक है, इनकी कोई प्री इमेज नहीं होगी। माइनस वन की कोई प्री इमेज नहीं मिल रही, माइनस टू की कोई प्री इमेज नहीं मिल रही, माइनस थ्री की कोई प्री इमेज नहीं मिल रही। ये बात आ गई समझ में। तो इसके ये हम बोलते हैं टू, तो टू की कोई प्री इमेज नहीं मिल रही, थ्री की कोई प्री इमेज नहीं मिल रही, है ना, किसी का स्क्वायर नहीं होता ना ये। तो यहाँ पर मैपिंग करके भी आप दिखा सकते हो, मर्जी है वैसे, ठीक है। ये आ गया होगा समझ में। इसका एक और पार्ट लेते हैं हम, इसका थर्ड पार्ट थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा आपको बहुत है। फिर इस टाइप के तीन टाइप के क्वेश्चन है इसमें, तीनों टाइप कराऊंगा तो एक्सरसाइज आप कर दोगे। पहली टाइप यही है जो मैं करा रहा हूँ, ये सारी पहली टाइप में आते हैं। इसका थर्ड पार्ट भी हमारे पास यही है, f real to real, real to real है और by f x equal to x square. Real number क्या होते हैं अब, रियल नंबर में सारे नंबर आते हैं, रेशनल और इरेशनल, यानी one two three four minus one minus two minus three minus four zero आ गया, रूट वाले भी आ गए, root two root three root five सब आ गए, upon one upon two two upon three, सब रेशनल और इरेशनल। तो क्या नहीं आता सर, वो आयोटा वाला केस नहीं आएगा इसमें रियल में, है ना, कॉम्प्ले मतलब जो इमेजिनरी नंबर है वो नहीं आएंगे, ठीक है। अब वन टू वन की अगर मैं बात करूं तो वही शुरू लेट, अब तो रट गया होगा आप लोगों को, f x one equal to f x two, f x one और एफ एक्स टू मैंने इक्वल माना, तो यहां अगर मैं रखता हूं तो आएगा एक्स वन का square equal to x two का स्क्वायर। दो नंबर का स्क्वायर इक्वल है, तो मेरे को चेक करना है कि क्या नंबर भी आपस में इक्वल आएंगे या नहीं आएंगे। तो अगर मैं देखूं एक का स्क्वायर मैंने 25 माना, दूसरा का 25 माना, तो 5 का स्क्वायर भी 25 होता है और माइनस पाँच का भी 25 होता है। अब मैंने माइनस क्यों ले लिया सर, क्योंकि सर ये रियल नंबर है, रियल नंबर में नेगेटिव भी हम ले सकते हैं, नेचुरल होता तब नहीं लेता मैं, ठीक है। तो मैंने लिखा आ, कि दोनों के स्क्वायर इक्वल है, but let f x one but x one is not equal to x two, x one और एक्स टू इक्वल नहीं है। आगे वही ईच एलिमेंट हैज पूरा लिख लोगे, नो प्री इमेज, हर sorry each element has no unique image, हर एक की यूनिक इमेज नहीं है, therefore it is not one to one, one to one तो ये नहीं है।
ठीक है जी। अब ऑन टू की मैं बात करता हूं बेटा, तो ऑन टू को मैं लेता हूं let f x equal to लिया मैंने y, तो यहां पर आया ये हमारे पास फंक्शन था y इक्वल्स टू आ गया एक्स स्क्वायर, यानी x की वैल्यू आ गई रूट ऑफ y। ठीक है, अब मैं वही देखो, या तो आप मैपिंग करके कर सकते हो या फिर मैं वही करता हूं। क्या ले रहा हूं मैं कि f फंक्शन दे रखा हमारे पास आर टू आर, फंक्शन दे रखा आर टू आर, यानी यहाँ कोई रियल नंबर पुट करे तो रियल आ जाए। देखो भाई रूट वन करेंगे रियल आया, रूट टू करेंगे रियल आया, रूट थ्री करेंगे रियल आया, रियल कुछ भी पुट कर रहे हैं रियल आ रहा है। लेकिन अगर मैं माइनस पुट कर दूं, माइनस वन तो नहीं आया, माइनस टू तो नहीं आया, माइनस थ्री तो नहीं आया, नहीं आ रहा ना, इनके लिए हर एक के लिए एग्जिस्ट नहीं कर रही है। तो फिर वही लिख दोगे आप for all y belongs to real number in codomain, codomain में जितने भी रियल नंबर हैं, there does not exist x belongs to in real number in domain, so not onto. अब एग्जाम्पल भी दे सकते हो कि इस वाले सेट में अगर मैं लेता हूं, सपोज that आप ले सकते हो कि let two minus two belongs to y, अगर y की जगह माइनस टू है तो there does not exist x belongs to real number, x real number नहीं आ पा रहा है। तो आप ऐसे भी देख सकते हो। तो ये वाले क्वेश्चन क्लियर। अब थोड़ा आगे चलते हैं। हाँ तो बच्चों आप NCERT का उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री NCERT निकाल के रखो और उसमें से पढ़ो, अगर आपको यहाँ नहीं दिख रहा है, मैंने यहाँ लिख रखा है वैसे question, prove that greatest integer function. अब पहले बात आती है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता क्या है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि वैसे इलेवेंथ में था लेकिन मेरे को पता है कि तुम लोग इलेवेंथ का भूल चुके होंगे। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन भाई इलेवेंथ में चैप्टर नंबर टू में greatest integer function, smaller integer function, modulus function, बहुत सारे टाइप के फंक्शन थे, वो डिटेल में करना था। खैर आप लोगों ने नहीं किया है या किया होगा तो भूल गए होंगे, है ना। चलो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो है उसको हम ऐसे बॉक्स में डिनोट करते हैं, थोड़ा कैपिटल ब्रैकेट होती है लेकिन थोड़ा क्लोज होती है, क्लोज मतलब ये थोड़ा पार्ट क्लोज होते हैं, इसको तो बोलते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन और इसको बॉक्स ही बोलते हैं हम, ठीक है। अब इस ब्रैकेट में इसका मतलब क्या होता है कि इसका मतलब होता है कि the value of x, x की जो वैल्यू है, value of x less than less than और equal to x, less than और इक्वल टू एक्स, एक्स की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू एक्स है। इसका मतलब क्या है, बड़े ध्यान से समझना है कि अगर मैं एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन लेता हूं तो टू आया, अगर मैं लेता हूँ 2.1 तो भी हमारे पास 2 आया, अगर मैं लेता हूँ 2.2 तो भी हमारे पास 2 आया, अगर मैं लेता हूँ 2.5 तो भी 2 आएगा, अगर मैं लेता हूँ 2.9 तो भी 2 आएगा। ऐसा मत सोचना 2.9 का सर थ्री, थ्री आ जाएगा, वो आप तो अप्रोक्सीमेशन कर रहे हो, अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाल रहे हो, है ना, राउंड ऑफ कर रहे हो। मैं राउंड ऑफ नहीं, मतलब इंटीजर फंक्शन की बात कर रहा हूँ। The value of x is less than और इक्वल टू एक्स, या तो एक्स होनी चाहिए या एक्स से छोटी होनी चाहिए। अगर वो इंटीजर है, जैसे 2 है तो 2 आ गई, इंटीजर तो इंटीजर ही रहेगा, लेकिन अगर पॉइंट में इंटीजर के बाद 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.9 तो 2 ही रहेगा। ऐसे ही मानो कि सपोज that अगर मैं बोलता हूं कि 6.6 तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, 6 हो जाएगी। अगर मैं बोलता हूं 6.9 तो भी वैल्यू हुई 6, मैं बोलता हूं 6.1 तो भी वैल्यू हुई 6, यानी पॉइंट में उसके बाद जितना भी नंबर होगा वैल्यू उससे छोटी ही होगी, उससे छोटा इंटीजर। इसलिए बोला गया x और less than equal to x, x से छोटा हो सकता हो। ये बात आगे समझ में है ना। देखो 6.9 से छोटा इंटीजर 6 आया, 6.1 से छोटा इंटीजर 6 आया, और अगर 6 है, अगर बाय the way 6 है तो ये तो इंटीजर ही है तो 6 ही रहेगा, ठीक है। तो ये होता है इंटीजर। अगर आप समझ गए हो तो आप एक क्वेश्चन का जवाब दो तो मैं बोलूंगा आप समझ गए हो। अगर हमारे पास माइनस फोर हुआ तो वैल्यू क्या आएगी, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन माइनस फोर आएगी। आधे बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं। अगर माइनस फोर पॉइंट वन होगी तो वैल्यू कितनी आएगी? हम्म, बेटा देख रहा हूं मैं यहां से आधे बच्चे बोल रहे हैं माइनस फोर, नहीं बेटा इससे छोटा इंटीजर, छोटा माइनस फोर बोल रहे हो तो इससे बड़ा इंटीजर हो जाएगा। मैंने बोला छोटा इंटीजर लेना है तो इससे छोटा इंटीजर आया माइनस फाइव, फोर पॉइंट वन से छोटा नंबर हुआ माइनस फाइव, ठीक है, माइनस फोर बड़ा हो जाएगा बेटा, ग्रेटर हो जाएगा। माइनस फोर पॉइंट टू हुआ तो भी हमारे पास माइनस फाइव, और माइनस फोर पॉइंट नाइन हुआ तो भी हमारे पास माइनस फाइव। तो ये हो गया हमारे पास क्या, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। पता चल गया होगा सबको। अब क्वेश्चन पे आते हैं, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होता है ये मैंने बताया। वो बोल रहा है कि is neither one to one nor onto, हमने प्रूव करना ना तो ये वन टू वन है ना ऑन टू है, तो हम इसको मैपिंग से कर लेते हैं। मैं यहां ले लेता हूं कि एफ एक्स इक्वल टू हमारे पास है box x, greatest integer function. अब मैं यहां कोई भी एक एग्जांपल ले लेता हूं कि एफ टू है तो वैल्यू टू आई, भाई एफ टू की वैल्यू ये हुई हमारे पास टू रखा हमने तो two I value. F two point one है, कोई से भी एग्जांपल ले सकते हो, टू पॉइंट वन है तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं टू पॉइंट वन और इसकी वैल्यू भी आई टू। एफ टू पॉइंट थ्री है तो हमारे पास हमने यहाँ पे लिखा टू पॉइंट थ्री और इसकी वैल्यू आई टू। एफ टू पॉइंट नाइन है तो हमने यहाँ लिखा टू पॉइंट नाइन और इसकी वैल्यू भी आई टू, ठीक है। अब अगर मैं इसका मैप बनाऊं तो ये लिया मैंने एक सेट, ये लिया मैंने दूसरा सेट। पहले सेट में हमारे पास रियल टू रियल सारे रियल नंबर होंगे, इसमें भी सारे रियल नंबर होंगे, रियल नंबर सारे होंगे।
है ना। जैसे वन भी होगा, टू भी होगा, टू पॉइंट वन भी हमने मान लिया, टू पॉइंट टू मान लिया, टू पॉइंट थ्री मान लिया, टू पॉइंट नाइन मान लिया, थ्री मान लिया, फोर मान लिया, ऐसे इसके अंदर भी सारे होंगे one two three four five, two point one भी होगा, टू पॉइंट टू भी होगा, फाइव पॉइंट वन भी होगा, ऐसे नंबर होंगे, सारे रियल नंबर होंगे। अब अगर मैंने वन लिया तो वन की इमेज तो चलो वन ही आई, टू की इमेज टू आई, टू पॉइंट वन की इमेज भी टू आई, टू पॉइंट टू की इमेज भी टू आई, टू पॉइंट थ्री की भी टू आई, टू पॉइंट नाइन की भी टू आई। इसका मतलब क्या हो रहा है, हर एक एलिमेंट की एक इमेज नहीं बन रही, बहुत सारे एलिमेंटों की एक इमेज बन गई। तो वन टू वन नहीं है, ये है मैनी टू वन, हर एक एलिमेंट की एक इमेज नहीं है। टू पॉइंट वन की इमेज भी टू बन रही, टू पॉइंट टू की इमेज भी टू बन रही, टू पॉइंट थ्री की भी टू बन रही है। ये बात आगे समझ में। आप एक एग्जाम्पल भी ले सकते हो, टू पॉइंट वन और टू पॉइंट टू सिर्फ छोटा सा एग्जाम्पल भी ले सकते हो। तो हम लिखेंगे कि many element has same image, बहुत सारे एलिमेंट की इमेज क्या है, same image, therefore it is not one to one, because यहां पर लिख सकते हो because f x one equal to f x two, अगर इनके ये इक्वल है f x one f x two equal है, जैसे one equal to one, two equal to two, है ना, but x one is not equal to x two, लेकिन एक्स वन और एक्स टू इक्वल नहीं है। तो ये हमारे पास हो गया क्या, वन टू वन। अब इसमें हम ये इरेज कर दूं, इसमें अगर मैं ऑन टू, चलिए यहीं लिख देते हैं, ऑन टू की अगर मैं बात करता हूं, on to, on to function, तो ऑन टू में क्या होता है हमारे पास, हम लेते थे let f x equal to y, फिर एक्स की वैल्यू निकालते थे, लेकिन यहाँ पर तो मैपिंग से जाना पड़ेगा हमें, है ना, वो तो डिस्क्राइब नहीं हो पाएगा। देखो अगर यहाँ पर टू पॉइंट वन है, टू पॉइंट वन, तो यहाँ पर तो इंटीजर आ रहा है, यहाँ पर तो सिंपल वाई में तो सिर्फ इंटीजर आ रहा है, तो वाई में जो पॉइंट वाले नंबर होंगे उनकी कोई प्री इमेज नहीं बनेगी। तो हम लिख सकते हैं कि जैसे टू पॉइंट वन, जो टू पॉइंट वन है ना, ये वाला टू पॉइंट वन, ठीक है, बिलोंग्स टू, ये जो टू पॉइंट है ना बिलोंग कर रहा है किससे, रियल नंबर से, ऑन किसमें, कोडोमेन, कोडोमेन, कोडोमेन में टू पॉइंट वन बिलोंग कर रहा है किससे, रियल नंबर से, टू पॉइंट टू, यानी यहाँ पर पॉइंट तो आ ही नहीं सकता। जब हम इनका निकालेंगे तो सब जो आंसर आएंगे वाई वाले सेट में वो क्या आ जाएंगे, इंटीजर आ जाएंगे, पॉइंट में तो आएंगे नहीं। तो इन पॉइंट वालों की तो कोई प्री इमेज बनेगी नहीं, पहले की कोई इमेज होगी नहीं इनकी। तो मैं लिखूंगा दियर डज नॉट एग्जिस्ट, कोई एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, x belongs to real number in domain, ठीक है, ये बात आई समझ में। अब इसको ऐसे लिख सकते हैं, फॉर ऑल वाई, जो सारे के सारे वाई हैं belongs to real number in codomain, codomain में जितने भी हमारे पास वाई हैं, there does not exist x है ना, belongs to real number in domain, domain में नहीं है, सो नॉट ऑन टू। थोड़ा ये लिखना आप सीखना है कि यहाँ पर जितने भी ये हैं इनके लिए कोई x बिलोंग नहीं कर रहा डोमेन में, ठीक है। फॉर ऑल 2.1, जैसे 2.1, 2.2, इनके लिए कोई इमेज नहीं बन रही। लास्ट में वही each element has no pre image, therefore it is not onto function. Clear हो गई ये वाला भी। हाँ तो बेटा उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ आता है हमारे पास, show that modulus function f R to R, एक मॉड्यूलस फंक्शन दे रखा है denoted by f x equal to mod x is neither one to one nor onto and mod x is x if x is positive and zero and minus x। ठीक है, चलो जो भी है देखते हैं आप क्या है। सबसे पहले अगर मैं मॉडुलस फंक्शन की बात करूं, सुना है आप लोगों ने? बिल्कुल सुना है ये वाला, तो मना मत कर देना भूल के भी। मॉडुलस फंक्शन का मतलब होता है मोड, अगर इसके अंदर पॉजिटिव नंबर आया तो बाहर आके पॉजिटिव हुआ, अगर इसके अंदर नेगेटिव आया तो भी बाहर आके पॉजिटिव होगा, यानी हमें सब पॉजिटिव इंटीजर देगा ये, है ना, पॉजिटिव नंबर देगा मतलब, ठीक है। इसके अंदर कोई भी नेगेटिव या पॉजिटिव नंबर आया तो बाहर निकल के पॉजिटिव हो जाता है, ये मोड एक्स का मतलब है, ठीक है। तो ये तो मेरे को पता चल गया मॉडुलस क्या है। अब क्या बोल रहा है वो, हमने ये बताना है कि neither one to one nor onto. एक और चीज बोल रहा है कि मोड एक्स जो फंक्शन हमारे पास, वो कैसा बोल रहा है कि mod x is x, value x होगी इसकी if x is positive और जीरो, यानी अगर x, if x is greater than और इक्वल टू जीरो, पॉजिटिव मतलब वन टू थ्री फोर जीरो से बड़ा हो या और भी दे रखा और जीरो, तो x की value x I if x is greater than और equal to zero, mod x is minus x, तो माइनस एक्स आएगा if x is negative, negative मतलब जीरो से छोटा हो, ये उसने हमें दे रखा, तो ये मैंने फंक्शन लिख दिया, चलो ठीक है। अब बेटा मैं सबसे पहले वही करता हूं, यहां पे लिख रहा हूं कि let f x one is equal to f x two, mapping से भी करेंगे हम इसको और ऐसे भी करेंगे, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर आपको एक बात करूं कि f three equal to f minus three, दोनों इक्वल हो गए क्योंकि एफ थ्री और माइनस थ्री इक्वल होगा, यहां पर आएगा थ्री का मोड जो होगा वही माइनस थ्री का मोड होगा, दोनों के दोनों थ्री आ जाएंगे, आएंगे, ठीक है। तो यानी फंक्शन तो इक्वल है, यानी हमारे पास फंक्शन क्या था यहां जरा समझो, फंक्शन था मोड एक्स, तो अगर मैं यहां पर रखता हूं माइनस थ्री तो भी थ्री आएगा, अगर मैं यहां रखता हूं थ्री तो भी क्या आएगा, थ्री आएगा, आएगा कोई भी नंबर अगर रखोगे तो बाहर पॉजिटिव, यानी एफ एक्स तो इक्वल है, एफ एक्स तो इक्वल है, लेकिन यहाँ थ्री और यहाँ माइनस थ्री, हम लिखेंगे but x one is not equal to x two, यानी इनका मोड तो इक्वल आपस में, लेकिन ये नंबर आपस में इक्वल नहीं है। तो हमने लिखा let f x one equal to f x two, but हमने लिख दिया X one is not equal to x two. समझ में आया? मैपिंग से अगर मैं जाऊं, आपको मर्जी आप मैप बनाओ ना बनाओ, वो तो समझाने के लिए वन ले लिया, टू ले लिया, माइनस वन ले लिया, माइनस टू ले लिया, थ्री ले लिया, यहाँ पे ले लिया one two three, minus one minus two. देखो वन की इमेज भी वन बनेगा, वन का मोड वन आएगा और माइनस वन का भी वन आएगा। टू की इमेज टू बनेगी और माइनस टू की भी टू बनेगी, यानी हमारे पास थ्री की थ्री बनेगी। यानी हमारे पास क्या हो रहा है, दो से ज़्यादा एलिमेंट की एक इमेज आ रही है, तो वन टू वन नहीं है। वन टू वन में क्या होता है, एक एलिमेंट की सिर्फ एक इमेज बननी चाहिए, एक एलिमेंट की सिर्फ एक ही इमेज बननी चाहिए, उसको बोलते हैं वन टू वन। ठीक है, तो ये आप मैप बनाओ ना बनाओ मैंने आपको बता दिया। तो हमने ये लिख दिया, अब लिखेंगे कि therefore each element, each element has no unique, unique image, हर एक इमेज यूनिक नहीं है, therefore it is not one to one. समझ में आ रहा है बेटा? ऊपर ऊपर से जा रहा है चैप्टर, थोड़ा बहुत समझना है भाई, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं ऑन टू की, कि ऑन टू क्या है फिर सर, अगर मैं ऑन टू की बात करूं तो ऑन टू इसमें मैपिंग के लिए हो पाएगा। देखो अगर मैं मैपिंग बनाता हूं, ये बनाया मैंने, यहाँ पर ये हो हमारे पास, ये हमारे पास एफ एक्स और यहाँ पर आया हमारे पास मोड एक्स, यही हमारे पास रियल टू रियल। यहाँ ले लिया वन ले लिया, टू ले लिया, माइनस वन ले लिया, माइनस टू, बहुत है, है ना, बहुत सारे ले सकते हैं पर दो बहुत हैं। यहाँ ले लिया वन ले लिया, टू ले लिया, माइनस वन ले लिया, माइनस टू, तो वन की इमेज वन आया, माइनस वन की इमेज भी वन आया, क्योंकि वन का मोड वन हुआ, माइनस वन का भी वन, टू की इमेज टू, माइनस टू की भी हमारे पास टू आए। लेकिन इनकी यहाँ पर माइनस वन तो कभी आएगा नहीं, इसकी कोई प्री इमेज, इसकी कोई प्री इमेज नहीं बन पाएगी, इस वाले की कोई प्री इमेज नहीं बन पाएगी, तो हर एक एलिमेंट की प्री इमेज नहीं है। तो हम लिखेंगे, इसको लिखोगे कैसे आप, इसको आप लिख सकते हो कि जैसे minus two, four minus two belongs to real number, real number real to real दे रखा है इसलिए मैंने रियल नंबर लिखा है ना, और इन कोडोमेन, यानी मैं लिख दिया जैसे माइनस टू है, कोई भी एक एग्जांपल ले सकते हैं, माइनस टू ही नहीं, कोई भी माइनस टू बिलोंग कर रहा है इस रियल नंबर कोडोमेन से, देयर डज नॉट एग्जिस्ट, इसके लिए कोई एग्जिस्ट नहीं कर रहा x, there does not exist है ना any x belongs to real number in domain. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो ये माइनस टू बिलोंग कर रहा है रियल नंबर कोडोमेन में, उसके लिए कोई ऐसी एक्स, कोई भी एक ऐसी वैल्यू नहीं है जो यहां पर आ जाए, डोमेन में आ जाए पहले, यानी इसका कोई किसी के साथ इमेज नहीं बन रहा। ये माइनस वन लिख सकते हो आप। तो there does not exist any x, कोई भी एक्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा, belongs to real number in domain, जो डोमेन में आ जाए, ठीक है। तो हम लिखेंगे देयरफॉर, क्या लिखोगे, each element of codomain has no pre image, each element in codomain has no pre image in domain, domain में therefore it is not onto, इसलिए ये ऑन टू फंक्शन नहीं है। तो ये आपके कुछ क्वेश्चन हैं, आपने प्रैक्टिस करने हैं। जल्दी मैं आपके और क्वेश्चन भी दूंगा, तब तक इनको प्रैक्टिस करो और इसी बेस पे एक्सरसाइज के और क्वेश्चन भी करो। एक्सरसाइज के एक दो क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे अगर मैं NCERT के पॉइंट ऑफ व्यू से करूंगा तो NCERT में आपको क्वेश्चन नंबर 8 में प्रॉब्लम आ सकती है और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 10 में प्रॉब्लम आ सकती है। इसके सिवा आपसे सारे हो जाने चाहिए, ठीक है। सो ऑल द बेस्ट करो, अच्छी तरह मेहनत करो। बार बार ये समझाता हूँ कि मेहनत करो, लाइफ का एक दूसरा पहलू भी है। एक पहलू होता है खूब इंजॉय करो, मजे करो, खूब ये करो वो करो, वो भी एक पहलू है, लेकिन लाइफ का एक पहलू वो भी है बेटा जिसमें हमने बहुत हार्ड वर्क करना है और अपनी लाइफ को सेटल बनाना है। अगर हमने शुरू के कुछ साल 25 साल मेहनत नहीं करी तो पूरी ज़िंदगी भर हम अपना जूते घिसते रहेंगे इधर उधर जाते हुए, पूरी ज़िंदगी बर्बाद जाएगी। शुरू के 25 साल तक, यानी अब आपके 2 साल मान लो, अब आपने 2 साल और मेहनत कर ली तो आगे की ज़िंदगी बड़े ही कंफर्टेबल, बड़े ही मज़े से बीतेगी। तो आगे के 2-4 साल बहुत प्रीशियस हैं। बार बार ये समझाता हूँ, मज़े भी करो। आप लोग आजकल बहुत मज़े मज़े कर रहे हो, लेकिन एक पहलू लाइफ का दूसरा भी है, उसको भी ज़रूर देखो, ठीक है। तो थैंक यू, बाय बाय, फिर मिलते हैं बेटा।